दोस्तों, पिछले बार मैंने आपको बताया था कि मेरा एक बहुत बड़ा अल्टीमेट सपना फाइनेंशियली फ्री होना है, अर्ली रिटायरमेंट का है। मगर जब हम यंग होते हैं तो रिटायरमेंट जैसे चीज़ों को लेकर ज़्यादा सोचते नहीं हैं। पीजीआईएम के सर्वे के अकॉर्डिंग इंडिया में 51% शहरी लोगों का कोई रिटायरमेंट प्लान है ही नहीं। जब रिटायरमेंट की बात आती है तो हम रिटायरमेंट का मतलब वही ओल्ड स्कूल ट्रेडिशनल 60 एज या फिर 65 साल के बाद समझते हैं, जहां आप पूरी ज़िंदगी काम करते हैं और फिर एक दिन आपका employer thank you so much और फेयरवेल पार्टी आपको दे देता है और अलविदा कह देता है। फिर आप अपने सेविंग्स, रिटायरमेंट बेनिफिट्स के साथ लाइफ एंजॉय करना सोचने लगते हैं। कितना आसान लगता है, है ना? जब तक आप ये रियलाइज़ नहीं करते हैं कि उसके बाद तो जीने की उम्र ही नहीं बची है। कई देशों में रिटायरमेंट की एज बढ़ाई जा रही है, जैसे कि फ्रेंच, जहां गवर्नमेंट ने रिटायरमेंट की एज 62 से 64 कर दी गई है। लोग इसके वजह से बहुत प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं। मगर क्या रिटायरमेंट का मतलब यही होता है, अपना करियर ख़त्म करना? यदि हाँ, तो उन सभी सपनों के लिए क्या जो आपने कभी अपने लिए सोचा था? कुछ वैसा ही जैसे हमने ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा देखने के बाद डिसाइड किया होगा, जैसे लंबे वेकेशन पर जाना, दुनिया घूमना, बचपन के दोस्तों के साथ रोड ट्रिप्स और बहुत कुछ। और इसीलिए आता है ये अर्ली रिटायरमेंट प्लान। दोस्तों, मैं हूँ वैशाली और आपका Invest Today में बहुत बहुत स्वागत है। आपको फाइनेंस के टॉपिक से हमेशा अवेयर रखने के लिए फाइनेंस रिलेटेड वीडियोस लाते ही रहते हैं और आज की वीडियो में हम अर्ली रिटायरमेंट प्लान्स डिस्कस करने वाले हैं, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों, रिटायरमेंट का मतलब क्या है? क्या वो करियर ख़त्म करना होता है? नहीं, बल्कि ये एक नई शुरुआत की तरह है। और 30 की एज में हम कैसे फाइनेंशियली फ्रीडम को अचीव करते हैं ये देखना। फाइनेंशियल फ्रीडम यानी कि एक ऐसा लाइफ जहां आपको पैसे कमाने के लिए हर दिन मन मार के काम ना करना पड़ता हो। और इस गोल को अचीव करने के लिए एक पॉपुलर कंसेप्ट है फायर, यानी financially independent to retire early, जहां आप अपने एक्सपेंसेस को कम से कम करते हैं और सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा। इसे समझना बहुत ही आसान है, मगर इम्पॉर्टेंट है आपको आपकी सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट के लिए हार्ड वर्क और डिसिप्लिन होना पड़ता है। मगर ट्रिकी क्वेश्चन ये है कि रिटायरमेंट के लिए या फिर रिटायरमेंट के बाद हमें कितने पैसों की ज़रूरत है। हम में से कई सारे लोग ब्लाइंडली अलग-अलग नंबर्स बता देंगे, जैसे कोई बोलेगा 10 करोड़, 20 एंड सो ऑन। इसका सीधा आंसर अक्सर लोगों के पास नहीं होता, शायद इसीलिए क्योंकि हम नहीं जानते एग्जैक्टली कि हमें कितने पैसों की ज़रूरत है। इसका सिंपल आंसर ये है दोस्तों कि हम रिटायरमेंट के बाद हर महीने कितने पैसे स्पेंड करना चाहते हैं।
रिटायरमेंट फंड बनाने से पहले अपने लाइफस्टाइल को डिटरमाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कैसी लाइफ जीना चाहते हो, किन हॉबीज और इंटरेस्ट पे स्पेंड करना चाहते हो। यूएस का एक बहुत ही पॉपुलर फायर का रूल 4% का है। यदि आपका रिटायरमेंट फंड आपके एनुअल एक्सपेंसेस के 25 टाइम्स है तो आप उसमें से सिर्फ 4% विड्रॉ करके भी फाइनेंशियली फ्रीडम को अचीव कर सकते हो। मगर ये जितना आसान कहने में है उतना ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि ये रूल हाई इन्फ्लेशन कंट्रीज़ के लिए फिट नहीं है। और इंडिया जहाँ इन्फ्लेशन रेट काफ़ी हाई है और इनकम टैक्स स्लैब अक्सर चेंज होते रहते हैं, 4% इंटरेस्ट तो सिर्फ इन्फ्लेशन को भी कवर नहीं करेगा। दोस्तों, इन्फ्लेशन का सबसे अच्छा over a long term beat करता है इक्विटी और अच्छे रिटर्न्स भी जनरेट कर देता है आपके लिए। अगर आप पिछले 10, 15 या 20 साल देखोगे तो इक्विटी यानी आप म्यूचुअल फंड्स या फिर stocks में इन्वेस्ट कर सकते हो। वैसे दोस्तों, अगर आप ट्रेड कर रहे हो मार्केट में तो ज़्यादातर ट्रेडर्स जिन्होंने अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी अभी-अभी शुरू की है ये फील करते हैं कि sharemarket कोई लक या चांस का खेल तो नहीं है, या उनकी एक आदत होती है कुछ कहीं सुनी बातों पे विश्वास करके अपनी इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, चाहे वो उनके फ्रेंड्स हो या फिर रिलेटिव्स। एंड वैसे कहा जाए तो sharemarket आसान नहीं है और अगर आप अपना हार्ड अर्न मनी इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको ज़रूर एक एक्सपर्ट की ज़रूरत होती है अपने साथ, जो आपको सही अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में बताए और रिस्क लेने का जो लेवल है वो एनालाइज कर सके और आपको डिफरेंट ऑप्शंस बता सके जहां इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा कम रिस्की हो। और जब इंडिपेंडेंट इन्वेस्टर्स कहीं सुनी बातों के बेसिस पर इन्वेस्टमेंट कर देते हैं तो वो एक्चुअली डिपेंडेंट इन्वेस्टर्स बन जाते हैं। तो क्यों ना एक प्रोफेशनल से कंसल्ट किया जाए। मगर इन्वेस्टमेंट के लिए एक और चीज़ लगती है, वो है demat account, और ये दोनों मिलेगा आपको विथ Motilal Oswal, जो आपको ना बस एक free demat account और पहले साल के लिए ज़ीरो एएमसी देता है, बट एक financial advisor भी अलॉट करता है जो आपकी क्वेरीज को सॉल्व करता है, साथ ही में इन्वेस्टमेंट करने में आपकी ये मदद भी करता है। एंड Motilal Oswal ही क्यों? क्योंकि ये ऑफर करते हैं flat brokerage of just rupees twenty per lot. इनके पास 30 साल से भी ज़्यादा का एक्सपीरियंस और 50 लाख से ज़्यादा लोगों का भरोसा भी है। और आपको अपनी जर्नी स्टार्ट करने के लिए सिर्फ अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड और बैंक प्रूफ की ज़रूरत है। एंड आपको इनके साथ अपनी ट्रेडिंग जर्नी शुरू कर सकते हो, जहां आपको मिलेगा रियल टाइम नोटिफिकेशंस, वो भी स्टॉक रिकमेंडेशन के साथ। इतना ही नहीं, इनके smart and easy to use app के साथ आपको बास्केट फीचर्स जो ए आई बेस्ड टूल्स पे चलते हैं एंड ब्रोकरेज रिवर्सल जैसे फीचर्स भी मिलते हैं। तो देर किस बात की है, जल्दी से डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक को विजिट करें और ओपन करें अपना free demat account और अपनी सतर्क इन्वेस्टमेंट जर्नी शुरू करें। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं रिटायरमेंट बजट की। रिटायरमेंट बजट स्टार्ट करने के लिए आपको मंथली एक्सपेंसेस का एस्टिमेट बनाना होगा, जिसमें आप सभी कैश आउटफ्लोज जिन्हें आप अवॉइड नहीं कर सकते या नहीं करना चाहते उन्हें केयरफुली नोट कर लीजिए। और अगर आप 30s या लेट 30s में रिटायर होना चाहते हो तो फंड जमा करने के लिए आपके पास 10 से 15 साल है। जितना भी टाइम आप चुनना चाहते हो, इन्फ्लेशन रेट 6% है, तो आपका मंथली एक्सपेंसेस आपके 30s में आने तक 50,000 का लगभग 90,000 हो जाता है। इसका मतलब आपको आपका लाइफस्टाइल मेंटेन करने के लिए हर साल लगभग 11 लाख की ज़रूरत है और इस कैलकुलेशन से फाइनेंशियल फ्रीडम के लिए आपको 2.75 करोड़ की ज़रूरत होगी। तो चलिए हम हमारा नंबर कैलकुलेट करते हैं एक्सेल शीट की मदद से। अपना रिटायरमेंट फंड और एज के अकॉर्डिंग बेसिक कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो अगर आप हर महीने टेन थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट करते हैं और उस पर फिफ्टीन परसेंट रिटर्न अर्न करते हैं तो आपके रिटायरमेंट फंड जमा करने तक आप 56 के हो जाओगे। लेकिन अगर आप सेविंग्स को थोड़ा ज़्यादा टेन थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ की जगह थर्टी थाउजेंड पर मंथ डिसाइड करते हो तो आप अपने रिटायरमेंट फंड को 44 की एज में अटेंड कर लेंगे। और यदि अपने एक्सपेंसेस को थोड़ा कम करके 40,000 पे लाते हो और उन पैसों को भी इन्वेस्ट कर देते हो, यानी कि 30,000 की जगह आप 40,000 इन्वेस्ट करते हो तो आप 30s में ही फाइनेंशियली फ्री हो सकते हो। ये प्लानिंग इसीलिए खास बन जाती है क्योंकि जहां नॉर्मली सब लोग 60 टू 65 साल में रिटायर होते हैं, वहां अगर फोर्टीज़ में भी रिटायर आप होते हो तो आप अपनी लाइफ 20 इयर्स बचा पाएंगे। दोस्तों, इस एक्सेल शीट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, तो उसे आप ज़रूर चेक कर सकते हो। आप अपने इनकम सेविंग्स के अकॉर्डिंग अपने नंबर्स और कैलकुलेशंस कर सकते हो, मगर सिर्फ रेगुलर इनकम और सेविंग से शायद हमारी बात नहीं बनेगी। तो इसीलिए ये ज़रूरी है कि इन्वेस्टमेंट के साथ साथ आप अदर इनकम सोर्सेज पर भी ध्यान दो। आप अपनी सेविंग्स को पैसिव इनकम के बगैर ज़्यादा बढ़ा नहीं सकते और पैसिव इनकम जनरेट करने के लिए बहुत से तरीके हैं। इसके लिए आप हमारी इस वीडियो को भी ज़रूर देखिए।
Investments in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.